दोस्तों नमस्कार, मैं सौरभ गोस्वामी, बात बुंदेलखंडी की। tikamgad जिले से एक बड़ी खबर सामने आ रही जिसमें एक महिला को बस में घुसकर गोली मार दी गई है। महिला की हालत गंभीर है और उसको tikamgad से झांसी रेफर कर दिया गया है। बिजावन गांव की ये रहने वाली महिला जो दिगौड़ा से मोहनगढ़ के लिए निकली थी, उस बस में थी, वहां पर बस को रोककर अरविंद सिंह ने और उनके साथियों ने मिलकर एक महिला है जिसका नाम पार्वती मिश्रा बताया जा रहा है, उसको गोली मार दी है। पुलिस के सहारे, डायल हंड्रेड के सहारे महिला को अस्पताल ले जाया गया है, जहां पर उसका प्राथमिक इलाज किया गया। उसके बाद डॉक्टरों ने उसके लिए झांसी रेफर कर दिया है। जिस प्रकार की बातें सामने आ रही हैं, सूत्रों द्वारा जो बातें सामने आई उसमें ये चीज़ सामने आई कि आपसी रंजिश जो थी वो पार्वती मिश्रा की और जो अरविंद सिंह हैं उनकी थी। एक कोई समूह के विवाद को लेकर ये सब चीज़ें थी। एक बड़े घोटाला की उसमें बात की गई कि जो डेढ़ करोड़ रुपए की बात उसमें कुछ वहाँ के स्थानीय लोग हैं वो कर रहे हैं, जिसकी पैरवी और शिकायत जो है वो पार्वती मिश्रा ने की थी। सत्ताधारी विधायक का भी नाम सामने आ रहा है कि उनके संरक्षण प्राप्त ए अरविंद सिंह जैसे लोग हैं और उनकी इतनी हिम्मत हो गई है कि उन्होंने बस में घुसकर उस महिला के ऊपर ताबड़तोड़ गोलियां चला दी, जिसमें एक गोली उसके सीने में घली है और एक उसके हाथ में घली है। हालत नाजुक है। दिगौड़ा पुलिस ने तत्काल मुकदमा दर्ज कर लिया है। जो आरोपी हैं वो फरार हैं। दो आरोपियों के नाम सामने हैं और बाकी के जो हैं वो फरार हैं। मतलब एक पूरे सात आठ लोगों की पूरी नाम सामने आ रहे हैं, जिनमें से दो के नाम है, बाकी अज्ञात में है। tikamgad में बात करें या पूरे बुंदेलखंड में, खासतौर से मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड की बात करें, इस समय क्राइम जबरदस्त तरीके से पैर पसार रहा है और हर दिन एक बड़ी चुनौती जो है पुलिस को सामने से झेलनी पड़ती है मध्य प्रदेश पुलिस को। सवाल ये खड़े होते हैं कि सत्ता संरक्षक माफिया जो हैं वो अभी भी सुरक्षित बैठे हुए हैं और वे किसी के ऊपर भी इसी प्रकार का जानलेवा हमला कर सकते हैं जो tikamgad में हुआ है। tikamgad के एसपी हों चाहे कलेक्टर हों, जिस प्रकार से सत्ता संरक्षक माफियाओं को संरक्षण मिल रहा है उस पर कार्रवाई करने की आवश्यकता है और जांच कर पर कार्रवाई की जाए, क्योंकि माफिया की ना तो कोई जात होती है ना ही कोई पार्टी होती है। ये हर जाति हर पार्टी में पाए जाते हैं। एक महिला जो अनियमितता के ऊपर आवाज उठा रही है, एक महिला जो कहें कि घोटाले के ऊपर आवाज उठा रही है, और उसको ना तो प्रशासन सुरक्षा देता है और जब मौका मिलता है जो फंसते हैं या जिनके बारे में चर्चा हो रही तो उन्हें वो ही उसको खुलेआम बस में घुसकर बस से उतारने की कोशिश करते फिर गोली मार देते हैं। इस वाक्य से पूरे क्षेत्र में दहशत है और मोहनगढ़ हो चाहे आपका दिगौड़ा का क्षेत्र हो, चाहे आपका जतारा वो क्या कहते हैं जतारा का क्षेत्र हो, चाहे आपका प्रतिपुर का क्षेत्र हो, क्या क्या वहां घटा है किसी से छुपा हुआ नहीं है।
tikamgad की पुलिस की बात हो, चाहे आपके जतारा जो कहें कि क्षेत्र की बात हो, चाहे आपके अब पृथ्वीपुर जो अब nibadi जिले में आता उसकी बात हो, घटना घटी है, दहशत फैलाने का प्रयास है और एक कहीं ना कहीं आने वाली राजनीति में भी उसका असर देखने को मिलेगा। सत्ताधारी विधायक के अगर करीबी लोग हैं या सत्ताधारी विधायक का नाम कहीं से जोड़ा जा रहा है, उसका भी ध्यान देने की आवश्यकता है। जांच की अभी जरूरत है कि इन लोगों को कौन संरक्षण दिए था, एक कौन सी राजनीतिक पार्टी से हैं। आजकल क्या हुआ है, क्राइम करने वालों की जाति लोग देखने लगे हैं। मैं तो ये कहूंगा क्राइम लोग करने वाले लोगों की पार्टी भी आप देख लीजिए राजनीतिक, थोड़ा अच्छा होगा जातिगत नेताओं के लिए खास तौर पर, क्योंकि जातिगत नेता कहीं ना कहीं संरक्षण देते हैं ऐसे लोगों के लिए और फिर वो किसी पार्टी का चोला ओढ़ के और फिर अपने तरीके से काम करते हुए नजर आते हैं। अगर कोई घोटाला हो उसकी जांच हो और उसके बाद कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। tikamgad के कलेक्टर से भी यही कहना चाहेंगे, अगर कोई बड़ा घोटाला वहां पर हुआ है तो उसकी जांच की जाए और कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। और अगर वही चीज nibadi जिले में आती है तो वहां के कलेक्टर से भी यही कहेंगे, दोनों एसपी से भी यही कहेंगे कि इस जो nibadi और tikamgad के बॉर्डर पर जो जिस प्रकार से क्राइम बढ़ रहा है इन गांवों में, वहां पर बड़े पैमाने पर काम करने की आवश्यकता है। और चुन चुन के ऐसे माफियाओं के लिए, ऐसे जो क्रिमिनल हैं जो खुलेआम गोलियां मार रहे हैं, उन पर कार्रवाई करके उन्हें सलाखों के भीतर पहुंचाने की आवश्यकता है। नमस्कार।
हमारे YouTube channel the bundelkhand post को सब्सक्राइब करें।